हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप है आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं दोलांजी में हूँ, जो कि बॉन मोनेस्ट्री के लिए प्रसिद्ध है। दोलांजी BON MONASTERY Menri MONASTERY की एक शाखा है। मैनरी मोनेस्ट्री विश्व का दूसरा सबसे प्राचीन बौद्ध मठ है। चारों तरफ से पहाड़ों और सुंदर वादियों से घिरे इस बौद्ध मठ की वातावरण मन और आत्मा को शांति प्रदान करती है। यहाँ का वातावरण में बौद्ध की उपस्थिति दैवीय सकारात्मक ऊर्जा के रूप में महसूस होती है। इस बौद्ध मठ में बौद्ध और हिंदू दोनों धर्मों के लोग पूरी आस्था के साथ आते हैं। यह स्थान बौद्ध धर्म में बहुत ही इम्पोर्टेंस रखता है और इस इम्पोर्टेंस को समझने के लिए हमें पहले बौद्ध धर्म को समझना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आइए और जानते हैं थोड़ा बौद्ध धर्म के बारे में। बौद्ध धर्म तिब्बत का प्राचीन और पारंपरिक धार्मिक प्रथा है। आधुनिक युग में इसमें बौद्ध धर्म और बौद्ध धर्म से पहले की तिब्बतीय संस्कृति में प्रचलित धार्मिक आस्थाएँ सम्मिलित हैं। कुछ इतिहासकारों के अनुसार बौद्ध धर्म सिर्फ़ तिब्बत तक ही सम्मिलित नहीं था, बल्कि इसका ऐतिहासिक प्रभाव तिब्बत से दूर कई मध्य एशिया के क्षेत्रों तक भी मिलता था। बहुत से विद्वानों ने ये टिप्पणी की थी कि बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म के भगवान शिवजी में बहुत सी तीर्थ और अन्य समानताएँ हैं।
जैसे मानसरोवर और कैलाश पर्वत दोनों ही धर्मों में पवित्र माने जाते हैं। यहाँ तक कि दोनों ही धर्मों में यमराज की मूर्तियों में काफ़ी समानताएँ देखने को मिलती हैं। और इसी तरह बहुत सी तिब्बत में उत्पन्न होने वाली नदियाँ हिंदू और बौद्ध धर्म के लिए धार्मिक आस्था की बिंदु हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि यह संभवतः प्राचीन बौद्ध धर्म की आस्था का हिंदू धर्म पर प्रभाव हो सकता है। मोनिस्ट्री की वास्तुकला बहुत ही सुंदर है। यहाँ तिब्बत के छात्रों के लिए कई क्लासरूम्स और लाइब्रेरी उपस्थित है। साथ ही ध्यान लगाने और पूजा करने के लिए कई बड़े हॉल्स भी मौजूद हैं। ये भारत का सबसे पुराना बौद्ध धर्म मठ है। प्रकृति के सुंदर नज़ारों के साथ मंत्रों के उच्चारण, घंटियों की आवाज़ और सुगंधित अगरबत्तियों की खुशबू यहाँ के वातावरण को बेहद शांत और दैवीय बनाती हैं। इसलिए यदि आप सोलन हिमाचल प्रदेश घूमने आ रहे हैं तो इस सुंदर और अपने आप में बेहद ही खास बौद्ध मठ में आना ना भूलें।
यह सोलन के राजगढ़ रोड में कालाघाट के समीप दोलांजी में स्थित है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और bell icon दबाना ना भूलें।
हो हो ला ला ला।